जो विभागों के फेरबदल का फैसला लिया है, ये उनका विशेषाधिकार है।
nitish kumar इतने दिनों तक पहले तो गाली सुनवाया सनातन के लोगों को, हिंदू संस्कृति के लोगों का, उसके बाद अपना चेहरा साफ करने के लिए इन्होंने खेल खेला है।
सरकार के स्तर से जो भी फैसले होते हैं वो बिहार के बेहतरी के लिए।
किसी को हटाने से वो कलंक धुलने वाला नहीं है नीतीश जी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews, मैं हूं प्राची सिंह। बिहार में कड़ाके की ठंड है, वहीं बिहार की राजनीति काफी गर्माहट देखने को मिल रही है। जी हां, बिहार की जो राजनीति है उसमें गर्माहट देखने को मिल रही है। nitish kumar RJD के 3 मंत्रियों का विभाग बदल दिया है। जी हां, 3 कोटा के मंत्रियों का विभाग बदल दिया गया है, जिसमें RJD के लोग सफाई दे रहे हैं तो वहीं BJP के लोग सवाल खड़ी कर रहे हैं। जी हां, प्रोफेसर चंद्रशेखर कभी शिक्षा मंत्री हुआ करते थे तो अब उन्हें गन्ना मंत्री बना दिया गया। प्रोफेसर चंद्रशेखर शिक्षा मंत्री होने के बावजूद वो सनातन धर्म रामचरितमानस पर टिप्पणी करते थे और अब उन्हें गन्ना मंत्री बना दिया गया है। ललित यादव को भूमि राजस्व मंत्री बना दिया गया है। तो वहीं पहले आलोक मेहता हुआ करते थे, अब उन्हें आलोक मेहता को शिक्षा मंत्री बना दिया गया। जी हाँ, आलोक मेहता अब शिक्षा मंत्री बन गए, जिस पर बीजेपी काफी सवाल खड़ी कर रहे हैं तो वहीं RJD के लोग सफाई दे रहे हैं। हम आपको दोनों की प्रतिक्रिया सुनाएंगे, किस तरह से RJD के लोग सफाई देते नजर आ रहे हैं तो वहीं बीजेपी के लोग सवाल खड़ी कर रहे हैं। तो ऐसे में हम आपको दोनों नेताओं की प्रतिक्रिया सुनाते हैं।
मुख्यमंत्री जी ने जो कैबिनेट फेरबदल का फैसला लिया है, जो विभागों के फेरबदल का फैसला लिया है, ये उनका विशेषाधिकार है। और इस मामले पर बिहार सरकार का जो संकल्प है कि हम बिहार को बेहतर दिशा की ओर ले जाने में, बिहार के बच्चों के भविष्य को बेहतर बनाने में, बिहार में बेहतर शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और साथ ही साथ बिहार विकास की श्रेणी में अव्वल दर्जे पर रहे, इस दृष्टि को लेकर के महागठबंधन सरकार का जो संकल्प है, माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी और माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी मिलकर सारे फैसले ले रहे हैं। और स्पष्ट रूप से सरकार के स्तर से जो भी फैसले होते हैं वो बिहार के बेहतरी के लिए, बिहार की जनता के हितों के लिए और बिहार के लोगों के हितों के लिए हो रहे हैं। इसमें राजनीति तलाशने वाले लोग मायूस होंगे।
nitish kumar ने लालू और तेजस्वी यादव को थोड़ा आईना दिखाने का काम किया है। अब बार्गेनर मास्टर हैं nitish kumar.
और आप समझ सकते हैं कि लगातार बार्गेन करके ही उस कुर्सी पर रहे हैं। तो आज बार्गेन की एक और पैदान पर हुआ, जो पूरा खेल चल रहा था उस खेल में उन्होंने एक और स्ट्रोक खेला कि भाई जो मनाया मंत्रियों को हटा दिया। तो लालू और तेजस्वी सत्ता में बने रहने के लिए कोई भी कुर्बानी दे रहे हैं और इसका नतीजा, और चंद्रशेखर पे जो कार्रवाई हुई है ये तो तेजस्वी यादव ने ही करवाया था। इतना दिन तक बुलवाया कौन था? तेजस्वी यादव ने बुलवाया था। आलोक मेहता पे मुख्यमंत्री गर्म थे राजस्व विभाग को लेकर, तो उस पर कार्रवाई कर दिए। और ललित यादव जो बहुत महान आत्मा है, उनको खूब सारे डिपार्टमेंट का दिया गया। तो मेरा मानना है कि चंद्रशेखर पे कार्रवाई कहीं ना कहीं nitish kumar ने अपने चेहरे को साफ करने का प्रयास किया है। जिस प्रकार से लगातार उन्होंने राम जी का अपमान किया और सनातन परंपरा का अपमान किया, तो कहीं ना कहीं nitish kumar इतने दिनों तक पहले तो गाली सुनवाया सनातन के लोगों को, हिंदू संस्कृति के लोगों का, उसके बाद अपना चेहरा साफ करने के लिए उन्होंने खेल खेला है। लेकिन जनता जानती है कि ये पूरे तरह से नीतीश और तेजस्वी के सब पर ये खेल हुआ है और अब किसी को हटाने से वो कलंक धुलने वाला नहीं है। नीतीश जी, आपने जो किया है उसके वो भुगतेंगे।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।